ऐसी कहानी एक एक आर्मी में एक सिख की कहानी, एक ऑर्फन बच्चे की कहानी जो भागता है, जो अपनी लाइफ की सबसे बड़ी रेस भी हार गया है, उसके ऊपर Farhan Akhtar पर ले रहे हैं आप। आ, मतलब ये तो पागल ही, बिल्कुल पागल हो गया, इसका कोई इलाज नहीं है। नमस्कार, I am Rakeysh Omprakash Mehra. Subscribe to Siddharth Kannan's YouTube channel now. Now मतलब अभी।
रोज मुझे Rakeysh Omprakash Mehra की याद आती है कि जब भी मैं जिम जाता हूं तो वहां पे मिल्खा सिंह Bhaag Milkha Bhaag गाना बजता है और मेरा ट्रेनर बोलता है तुम रुके क्यों हो, गाना सुनो, feel it brother, feel it. और उसके बाद क्या जिम वर्कआउट्स करता हूं sir, thank you for my fitness.
<laughs>
वो कौन से डाउन मोमेंट्स आपके खुद के रहे हैं sir, where your own film Milkha Singh पे आधारित ने आपको इंस्पायर किया?
आप बड़ा मुश्किल है इस सवाल का जवाब देना, क्योंकि अपने काम को वापस देखने में बहुत डर लगता है। <laughs> तो शायद ही मैंने फिल्म वापस देखी हो, क्योंकि लगेगा कि यार ये क्या बना दिया इसमें, ये भी गलत था, वो और अच्छा हो सकता था, उसको और कर लेते, तो बड़ा डर लगता है। बट हाँ, एक बात है, आ, जब भी मैं सुनता हूँ कि और पढ़ता हूँ या देखता हूँ कि आ, आ, जब नफ़रत की आग फैली होती है इधर से उधर, और आ, आ, जब you know तब मुझे Bhaag Milkha Bhaag की बड़ी याद आती है कि it was conquering your own fears and your own hatred against each other between communities. तो फिल्म थी पार्टीशन पे बेस, तो थोड़ा सीरियस टोन ले रहा हूँ, बट
प्लीज ले, प्लीज लीजिए, I want you to take this tone, I love it, trust me, please sir, पक्का।
या but वो फिल्म का सोल वहीं वहाँ था कहीं। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का बंटवारा हुआ, 1947, it was the 10 million people got displaced on either side. It is the Largest migration of human population in the history of the world.
हम्म।
इतनी बड़ी माइग्रेशन कभी हुई नहीं कि इधर से उधर दस दस मिलियन लोग आ, आ, ये हो गए, उथल पुथल हो गई ज़िंदगी। उसमें से उस कहानी में भी मेरे को आ, जो हीरो मिला मिल्खा के किरदार में, आ, पहनने को कपड़े नहीं, सर के ऊपर छत नहीं है, माँ बाप का साया नहीं, भूखे पेट, कोयला चुरा के पेट भरना, पैर में जूते नहीं है, चप्पल नहीं है, फिर भी तुम जाके नेशनल रिकॉर्ड बनाते हो जो for sixty years that was not broken. एक रिकॉर्ड साठ साल तक नहीं टूटा उनके बाद। एशियन गेम्स में double gold medal, Asian with Asian game record in athletics, जो हमारा नेशनल स्पोर्ट्स नहीं है। देन कार्डिफ में कॉमनवेल्थ गेम में gold medal and Commonwealth game record. आप और आप हरा किन को रहे हो? UK, England, Australia, New Zealand, South Africa, the greatest of the athletes of that time. They were great sporting nations, greater than say America and China today. Um, then you create a world record. <laughs> So it's, it is, uh, जब भी लगता है कि ज़िंदगी थप्पड़ मार रही है और लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट रोज थप्पड़ पड़ रहे हैं, और तब थोड़ी सोचता हूँ इस कहानी के बारे में, तो वो लगता है यार क्यों तुम अपने आप को इतना भाव दे रहे हो।
<laughs> नहीं नहीं, सही भाव दे रहे हो सर। इनफैक्ट जब ये फिल्म निकली थी उसके बाद मिल्खा सिंह जी बहुत मोटिवेशनल टॉक्स किया करते थे और मैं होस्ट करता था।
जी।
तो एक साल में हम लोग ने कम से कम तीस इवेंट किए साथ में, thirty events.
आह वाह।
And I remember एक बार वो आए स्टेज पे, बात करने लगे और वो मेरे साथ डांस करने लगे ऐसे स्टेज पे और बात करने लगे, और बीच में पंद्रह बीस मिनट बाद वो हाँफने लगे, आई मीन ब्रेथ जा रहा था उनका। तो मैंने बोला सर, स्टेज पे बोला सबके सामने कि सर मैं रोकूं क्या, थोड़ा ब्रेक लेते हैं एंड देन मैं क्राउड के साथ कुछ करता हूं, मैं आपको वापस बुलाता हूं। तो मुझे बोले तुम मुझे रोक रहे हो, मैं तो तुम्हारे बारे में टेंशन ले रहा हूं कि तुम ना रुक जाओ, तुम उसके बारे में सोचो बेटा।
<laughs>
And that's when I realized breathlessness और जो भी हो, it's mind over matter.
Mat
उस जमाने में कई पोछे, पान सिंह तोमर स्पोर्ट्स फिल्म्स आ रही थी, राइट?
जी।
आपकी भी स्पोर्ट्स फिल्म्स थी।
जी।
उस समय आपको एप्रीहेंशन था कि इतनी सारी मोटिवेशनल स्पोर्ट्स फिल्म्स आ रही है तो हर इंसान का व्यूअरशिप बढ़ जाएगा, थोड़ी इनसिक्योरिटी हुई?
um, नहीं, एक्चुअली अपने में अनोखी फिल्म थी, uh, uh, बहुत चैलेंजिंग थी।
Not just to make it, not just to act it out, but also to put the project together. And हमारे यहाँ थोड़ा फॉर्मूला ज़्यादा चलता है जब फिल्म के फाइनेंस को रेस करना पड़ता है कि आपका हीरो कौन है, आपकी हीरोइन कौन है, आपकी कहानी में कितने कमर्शियल एंगल हैं, एक्शन है, विलन कौन है, रोमांस है, कितने गाने हैं, गाने कौन कर रहा है, ये क्या होने वाला है। और ये बड़ी आ, आ, अपने ही तरीके की कहानी थी। अगर आप देखें कि इसका कुछ कंपैरिजन है नहीं, तो मेरा एक ही जवाब होता था कि, कि aks जब मेरी पहली फिल्म बनी थी उससे पहले भी आप मेरे से यही पूछते थे, फिर आप लोगों ने मुझे मौका दिया rang de basanti बनाई, उससे पहले भी यही पूछते थे, तो अब ये तो बनाने दो। <laughs> क्योंकि क्या चल कै, कैसा होगा, क्या फॉर्मूला, ये कोई आ, वो तो है नहीं कि आ, आ, कि उस रेस्टोरेंट में बटर चिकन बहुत अच्छा बनता है, चलो वहीं चलते हैं, you know, let's go to butter chicken factory और Sheetal Bukhara and have the butter chicken.
हाँ।
Every film is a different recipe. हर एक फिल्म का एक अपना अलग इमोशन होता है, और वो जैसे दो अलग अलग इंसान होते हैं वैसे ही दो अलग अलग कहानियाँ भी होती हैं।
तो आप उस वक्त डायनामिक्स में नहीं घुसे थे कि देखो इतनी स्पोर्ट्स फिल्म आ रही है, वो सब आपके दिमाग में नहीं चल रहा था और चल रहा था।
वो, वो मेरे दिमाग में कभी भी नहीं चलता और आज भी नहीं चलता है। मतलब इन चीज़ों को लेके जो चीज़ आपके दिल को छूती है पहले और आप उसको अटेम्प्ट करेंगे तभी वो आगे जाके औरों के दिलों को छुएगी। You know, films are films are not like cars कि एक uh, ये रिलीज़ हुई है uh, uh, महिंद्रा की थार, और बहुत अच्छी गाड़ी है क्योंकि मुझे भी चाहिए <laughs> और uh, ये बिक्री है, चलो दस लाख और बना देते हैं। ऐसा नहीं है कि एक आ, आ, मतलब शोले बन गई तो चलो पचास शोले और बना देते हैं, वो एक ही बनेगी। एक Bhaag Milkha Bhaag बनी है तो उस वो एक ही बनेगी, उसको आप दोबारा नहीं बना सकते। ये
ये रमेश सिप्पी साहब भी कहते हैं शोले के बारे में, एक बार बन गई तो बन गई। पर उस समय मुझे याद है बहुत क्लियरली कि लोग कहते थे यार Farhan Akhtar को क्यों कास्ट कर रहे हैं सर। इनफैक्ट इंडस्ट्री में भी और इंडस्ट्री के बाहर में भी लोग दिल ही दिल और मनी मन में कह रहे थे ये गलत डिसीजन होने वाला था आपका। Did you hear about that?
कि ये पागल हो गया।
पागल हो गया।
हाँ,
I didn't want to say it, पर आपने बोल दिया। हाँ, पर आप, आपने सुनी है आपके बारे में कि ये पागल हो चुकी है सर, फरहान को क्यों कास्ट कर रहे हैं? Did you hear that?
अब आप कह रहे हैं तो मानना पड़ेगा। क्या होता है कि हम, हम सब स्कूल कॉलेज के पढ़े हुए हैं, एक क्वेश्चन पेपर आता है, अब उससे पहले ही अगर वो डिसाइड कर ले कि आंसर नहीं दे सकता, अरे पहले देख तो लो।
हाँ। नहीं, पर आपने सुना था जब लोग ये कह रहे थे?
सुना था, मतलब ऐसा था कि कोई लाउड स्पीकर लगाओ, मैं <laughs> कि सुबह उठता था तो <clears throat> यहाँ से ये वहाँ से ये, कि ये एक ऐसी कहानी, एक, एक आर्मी में एक सिख की कहानी, एक ऑर्फन बच्चे की कहानी जो भागता है, जो अपनी लाइफ की सबसे बड़ी रेस भी हार गया है। He didn't win the Olympic gold.
Yeah.
और उसके ऊपर Farhan Akhtar को ले रहे हैं आप, और मतलब ये तो पागल ही, बिल्कुल पागल हो गया, इसका कोई इलाज नहीं है कि, but not because of any reason. क्या है कि एक परसेप्शन बन जाता है। अब फरहान को लोगों ने rock on में देखा है, you know, a very urban boy, polished with a guitar, lovely, all that, तो उनकी छवि जैसे बन गई। But I know Farhan from the inside. Um, I know the depth he has. I know the talent he has. He's such a natural. So many times I have spoken to him at the same breath as Balraj Sahni. And uh, he, he can mold himself into any part. And uh, his eyes reminded me a lot about Milkha Singh's eyes. So yeah.
In fact, सुनने में आया था, please correct me if I am wrong, Hrithik, Ranveer Singh, Aamir सबने ये रोल रिजेक्ट किया था
Uh, क्या कहते हैं, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, तो जिसके भाग्य में जो होता है उसी को पहुंचता है। uh, कई फिल्में मैंने अटेम्प्ट की हैं जो मैं नहीं बना पाया हूँ। कई फिल्में कईयों के पास जाती हैं और आ, वो उस टाइम उनका माइंड स्पेस नहीं होता कि ऐसी फिल्में जुड़े आ, जाके। फरहान को you won't believe I had offered him Rang De Basanti.
और उन्होंने ना कहा।
ये 2004 की बात है, मिल्खा तो 2013 में बनाई है मैंने। और ना नहीं, वो <laughs> उसकी आंखों में ट्विंकल था, स्माइल थी। वो अभी दिल चाहता बना के निकले थे, वो you want me to act, I am a writer direct, मतलब उन्होंने सोचा होगा ये क्या देख रहा है मेरे में, ये कह रहा है कि एक्टिंग कर, मैं लक्ष्य बना रहा हूँ अभी, और ये कह रहा है एक्टिंग कर। आई थिंक लक्ष्य बनी थी उस टाइम, बन रही थी, बन के बन चुकी थी।
हाँ।
मुझे तो उसी टाइम दिख गया था कि you know all of us can act, all of us can do anything.
We just have to believe in that.
नहीं, पर उनका रेस्पॉन्स क्या था जब आपने, उन्होंने ना कह दिया आपको क्योंकि उनको लगा कि यार मैं डायरेक्टर हूं, राइटर हूं, तो एक्टिंग कैसे types?
I think he was not ready for it, and when he felt, uh, ready, he started exploring parts and, uh, picking up the parts which he felt he could do justice to, and which was, uh, uh, a sign of a very intelligent, uh, not just an intelligent person, it's a sign of a very, a person who is a student of cinema, or you know, you're a student of a certain discipline. For him, cinema is comes first before he comes.
आपने कौन सा रोल उनको ऑफर किया था rang de basanti में?
Uh, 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 करण का जो Siddharth ने प्ले किया था, it was the author back role.
Wow.
Yeah, yeah,
Of course, all said and done, Siddharth was a scene stealer, film stealer, जो भी था।
yeah.
बट आपने अभी तक मुझे नहीं बताया, ऋतिक, रणवीर, आमिर ने रिजेक्ट किया था Bhaag Milkha Bhaag?
Uh, reject तो किसी ने भी नहीं किया, इन तीनों ने नहीं किया था। uh, ऋतिक के बारे में आप सही बोल रहे हैं। uh, ऋतिक को मैंने स्क्रिप्ट दी थी पढ़ने के लिए और वो सिंगापुर में थे और उनका मैसेज आया कि I can't use certain words in on your show, but वो मैं आपको बताऊंगा, बट इट वाज, चलो, it it he said, you know, you have completely turned my life upside down.
सर कर लो सर, चलेगा सर।
I cannot get the script out of my head. And ये सुबह के ढाई तीन बजे आया था मैसेज। अब उनकी दूसरी फिल्म भी शुरू होने वाली थी, आई थिंक krrish 2 या 3 का चल रहा था, और वो बैलेंस हो रहा था कि ये क्रिश में ऐसा कुछ, तो डेट्स मैच नहीं हुई हमारी। आ, आमिर के साथ ऐसा कुछ नहीं था, उनके साथ तो मैं अपनी सारी फिल्में डिस्कस करता हूँ कि मैं ये बनाने जा रहा हूँ, क्या लग रहा है, और वो, वो उनकी एडवाइस मिलती है हमेशा अच्छी, कि वो हमेशा वो आमिर मेरे को बोलते हैं कि मेरा तू टेढ़ी घोड़ी पे बैठता है तो वो घोड़ी देख या तो तेरे को जिताएगी भी या गिराएगी भी। <coughs> So he warns me. So I tell him I'm ready to fall, yeah, break my nose, that's not a problem.
Wow. In fact, सुनने में आया था कि ऋतिक ने rang de basanti भी रिजेक्ट की थी,
Uh, they reject me. There was a consideration of who all could be in the film. It was not a rejection.
तो माने आपने ऑफर किया पर it didn't work out types.
I didn't meet him directly for the role, for the part. I think Aamir spoke to him about that, ऐसी एक फिल्म बन रही है and all that. But अपना चल रहा था, जो हुआ वो हुआ। And I was extremely lucky to, uh, work with some amazingly relatively fresher talent, जो एक breath of fresh air भी आई फिल्म में। Yeah.
Sir, Bhaag Milkha Bhaag, जैसे आपने मुझसे कहा कि it's about conquering your inner demons.
जी।
कभी कभार हम अपने आप से लड़ते हैं, we are our own villains, our own heroes.
<laughs>
आप अपने फेलियर्स के साथ कैसे डील करते हो सर?
कभी, अ, अ, कभी कभी तो डार्कनेस में हार, हार जाते हैं, फेलियर्स के आगे हार मान लेते हैं। अब, अ, फेलियर्स मेरे को कुछ ज़्यादा अच्छे लगने लगे हैं सक्सेस से, इसलिए क्योंकि उनसे सीखने को बहुत मिलता है।
क्यों?
You for see success failure for me are two sides of the same coin. You know, एक हेड्स है तो एक टेल्स है। How do you define success जब तक फेलियर नहीं होगा? तो फिर सक्सेस का मज़ा ही क्या है? कुछ है ही नहीं। अगर कड़वा नहीं है लाइफ में तो मीठा क्या है? फिर मीठा तो मीठा है ही नहीं, कुछ भी नहीं है। So it is very very important, and I think for any artist failures, how do you define a failure? पहले तो ये होता है कि आप के लिए फेलियर क्या है और मेरे लिए फेलियर क्या है, वो क्या है, मतलब वो दो अलग-अलग चीज़ें हैं।
हर, हर इंसान का अलग बेंचमार्क होता है फिल्म।
मैं, मैं, कोई कहेगा कि इस फिल्म ने 100 करोड़ नहीं किया, ये फेल हो गई। मेरे को तो कई फिल्में जिन्होंने 300 करोड़ किया वो भी फेलियर लगती हैं। तो हाँ, अभी आ, देखो वैसे मेरे काफ़ी लोग पीछे पड़े हैं, तुम और कुछ ऐसा करवा दोगे?
कौन सी फिल्म?
नहीं, ऐसा नहीं, कई चीज़ें होती हैं लाइफ में कि it's how do you define success and failure.
In fact आपने एक जगह कहा, हाँ,
Have you grown, have you grown और नॉट? आप भा-, Bhaag Milkha Bhaag लीजिए, वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा रोम ओलंपिक्स में, फिर भी फोर्थ आए, चारों ने तोड़ा था, उससे एक महीना पहले तोड़ चुके थे मिल्खा सर, वो फेवरेट थे। <coughs> तो उसको आप क्या फेलियर बोलेंगे? एक गांव का लड़का जो रोम तक अपने पहुंच गया, अपने देश को रिप्रेजेंट करने एथलेटिक्स में और फाइनल्स में, उसको गोल्ड मेडल नहीं मिला तो क्या वो फेलियर है? नहीं, उस पर फिल्म बनती है।
जैसे कहते हैं ना स्कूल में भी एक बच्चा 97% लाता है और कोई बोलता है अरे ये तो नंबर 4 आया क्लास में, but 97 itself is an achievement. पर मैं आपको एडमायर करता हूँ, आपने delhi 6 के बाद आपने ओपनली कहा कि you went into alcoholism, right? You went into a dark space
Absolutely, for a while.
For a while. उससे बाहर कैसे निकले सर आप?
शायद एक दिन कब अब, अब जब आ, उससे बाहर निकलने का तरीका यही था कि आ, पहले क्या होता है कि कुछ आपके साथ गलत होता है तो आप पूरी दुनिया को ब्लेम करते हो, फिर आप एस्केप करते हो, फिर आप रियलाइज करते हो। तो पहले गुस्सा, एंगर आता है, या फिर डिनायल होता है कि नहीं है, फिर एक्सेप्टेंस। ये स्टेजेस हैं, नॉर्मल है। मेरे साथ भी वही हुआ कि पहले बड़ा गुस्सा आया कि यार ये सब वो सब, फिर डिनायल में रहे, फिर एक्सेप्टेंस की मेरे में कुछ कमी होगी, कमी रह गई होगी, चलो भूल जाते हैं। बट, uh, तो when that realization came, uh, you bounce back. And for me it is the most important period of my life, which is Delhi 6, because the film is growing. <coughs> आज हम उसके बारे में बात करें। कल कुछ, अ, एक पॉडकास्ट था, ऑस्ट्रेलिया से करते हैं कोई, अ, ए आर रहमान का क्लब है, तो बोल रहे हैं प्यासा, मेरा नाम जोकर, delhi 6। अब तुम्हारे को इन फिल्मों के साथ अगर डाल दिया तो बोलते हुए भी डर लगता है कि they also, uh, at the box office went down. फिर मैंने सोचा यार ये तूने बड़ा कड़वी गोली को स्वीट कोटिंग करना चाहिए था कि बच्चे को बोल रहे हैं देख गोली मीठी है चूस ले, बट अंदर से कड़वी है वो, जो होता है हमारी दवाइयों में, पानी के साथ पी लो, चबाओ नहीं, ये सब। I called a spade a spade in that film. I questioned people for their misplaced faith. उनको लगा ये मेरे, मेरे फेथ को क्वेश्चन कर रहे हैं। मैंने उनके ब्लाइंड फेथ को क्वेश्चन किया था। तो शायद मेरा बचपना था, which is okay, and at least किया तो सही, एटलीस्ट वो है कि जब कभी भी मैं आपसे, अपने आप से ही पूछता हूँ कि मेरी फेवरेट फिल्म कौन सी है, तो वो delhi 6 निकलती है।
मेरी टीम में मेरी मैनेजर है, कंटेंट मैनेजर मधुर, में हम सब बहुत बहुत लगाव रखते हैं with delhi 6। Honestly I am saying this, I think it's not बचपना sir.
ji
When I look back, जैसे अगर मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ और मैं गाड़ी में बैठा हूँ और मैंने एक सवाल जो मुझे आपसे पूछना चाहिए था अगर मैं नहीं पूछा और मैं गाड़ी में बैठता हूँ, I end up killing myself because I feel मैंने अपने एक्सप्रेशंस को कर्ब किया।
Correct,
And that makes me not sleep in the night because I felt I should have asked Rakesh sir what was in my heart.
या
Response जो भी हो वो अलग है। I think अगर आप एक्सप्रेस नहीं करते and you look back in life, आप कहते यार मैंने ये किया या किया, बट एक चीज मैंने नहीं की जो एक्सप्रेस नहीं किया, फिर फायदा क्या हुआ सर?
ऐसी तीन स्क्रिप्टें और हैं।
हाँ। <laughs>
<laughs> तो जो काम है उन पे, अब लोग delhi 6 से डार्क ह्यूमर भी था, बट delhi 6 ने मुझे Bhaag Milkha Bhaag दी। Bhaag Milkha Bhaag नहीं बनती अगर delhi 6 नहीं होती। That was my film after that.
वो डार्क फेज में क्या आपने होप गिव अप किया अपने ऊपर?
मतलब ही नहीं, मैंने उसी कहानी को पलट के बोला,
हम्म।
वही कहानी को इट्स एक एथलीट की कहानी बना के बोला।
तो इसमें सब Rakeysh Omprakash कहीं बसे हुए हैं।
अगर आप अपने काम में नहीं बसे हुए तो फिर कहते हैं ना कि यार ये माँ के हाथ का राजमा इतना अच्छा था, फिर वो तो असत्य हो जाएगा। That will be the biggest lie in life that my mother's cooking, because वो बसती है अपने खाने में।
सर जब mirziya इतनी अच्छी नहीं चली उस वक्त आपका रिएक्शन क्या था?
हाँ, आ,
उस एस्पेक्ट को कैसे डील किया आपने?
mirziya में मोर देन इमोशनली मेरे को फाइनेंशियल थप्पड़ थोड़ा ज़्यादा पड़ा था। तो financially I suffered a lot and I was under a lot of debts and loans after Mirziya, and because I took the onus of the losses on myself, I said I'll share the losses. I, and सामने से बोला, ऐसा मैं उसमें से निकल भी सकता था, but I took the responsibility.
और आपने सामने से बोला।
It took me some years to overcome that. Took me 7-8 years to get out of that. But ऐसा कुछ हुआ नहीं, अब अभी भी लाइफ चल रही है, मैं आपके साथ बैठा हूँ, निकल गए उसमें से, और वो भी एक अच्छा एक्सपीरियंस था। It was the first musical I attempted, and it will teach me to make more musicals. And the music of the film is, shankar ehsaan loy खुद कहते हैं कि, gulzar भाई खुद कहते हैं कि It is one of the finest works of Shankar Ehsaan Loy. दे हाँ, वो था वो आ, क्योंकि म्यूज़िक के थ्रू घुसे थे उस कहानी में।
मैं भी खुद कहता हूं।
आ, आ, अगला म्यूज़िकल जो बनाएंगे और अच्छा बनाएंगे।
इनफैक्ट जब mirziya रिलीज हो रही थी तब नेपोटिज्म का डिबेट बहुत चल रहा था।
जी।
harshvardhan kapoor, पूरा वो डिबेट बहुत गहराई से लोग बात कर रहे थे।
हम्म हम्म।
उस पे आपके थॉट्स उस वक्त क्या थे?
मैं पढ़ता ही नहीं था वो सब, क्योंकि मैं कोई फिल्म से फोकस नहीं जाता। जब मेरी फिल्म शुरू होती है तो आई थिंक सोशल मीडिया से तो मैं ऑफ हो ही जाता हूँ और डिजिटल डाइटिंग पे आ जाता हूँ एकदम, और टीवी का पूरा केबल नेटवर्क कट हो जाता है घर पे। So it's you I have to get into that world, because if you are in that outside world also and this world also, you might do cheating to this world. Yeah.
यानी कि आप कहते हैं कि आप अपने रूह के साथ, you, your own company is all there is while you make creating a project.
No, I am with my all my characters. It's in I am in the universe and it's कहते हैं ना वो मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर वो हो जाता है कि आप हीरोइन भी हो, हीरो भी हो, हीरो की माँ भी हो, विलन भी हो, जो थप्पड़ मारता है वो भी हो, जो थप्पड़ खाता है वो भी हो। You have to feel each character.
मैं किसी से बात कर रहा था, I'm going to be very candid, okay?
या Hundred percent.
Okay?
हाँ,
With your permission. They said he's a masterpiece of a director, and we all know that. Okay, we know that. But they said, has Rakeysh Omprakash Mehra lost his magic touch after Bhaag Milkha?
मैं कोई पीसी सरकार थोड़ी हूँ जो मैजिक <laughs> करता है यार, और कि हैट खोली तो खरगोश आ जाएगा।
या लक फेड आउट, ऐसे टर्मिनोलॉजीज यूज करते हैं।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। It's it's all about hard work.
But you work hard.
Yeah, yeah, it's uh, sometimes hard work pays you in a longer run on something else. You feel like that. And uh, I don't think if you stay young, uh, मेरे जो गुरु थे वो uh, अब नहीं रहे, अशोक मेहता, he was an amazing cinematographer.
Of course, sir.
वो हम बिल्कुल वे सारे हैट्स उन्हीं के दिए हुए।
Hat पहनते थे काउबॉय वाले। ओ हाँ,
हाँ, तो आ, वो हमेशा कहते थे कि आ, बच्चे बच्चे करके बुलाते थे, बच्चे आ, कोई बूढ़ा नहीं होता, बुढ़ापे का शिकार होता है। Then I asked uh, Mr. Narayan Murthy, who was like a mentor to me, and I asked him, sir, what's the mantra?
And he's uh, written a lovely chapter in my autobiography. And uh, he said, Rakesh, uh, when I go to a Blockbuster, well, Blockbuster is a video rental store in America. <coughs> I should ask for a Rakeysh Omprakash Mehra film. And point number two is always surround yourself with young people. Stay young. So that does not mean कि आप 60 साल के हो गए, 70 के हो गए, 80 के हो गए। If your thinking remains young, that is the magic touch. There is nothing else. अगर आपकी थिंकिंग हो गई, अरे यार आ, मैंने ऐसा किया था, मैंने वैसा किया था, हमारे ज़माने में ऐसा होता था, मैंने ऐसी फिल्में बनाई हैं, अगर आप उस पेडेस्टल पे पहुंच गए तो आपका मैजिक टच निकल जाता है और रिस्क लेने की एबिलिटी निकल जाती है। रिस्क कौन लेते हैं? यंगस्टर्स लेते हैं, क्योंकि उनको एडवेंचर बड़ा अच्छा लगता है। बाद में आके आपको लगता है मेरा नाम हो गया, ये सब हो गया, मेरी इतनी फिल्में हिट है, मेरी ये छवि बन गया, मैं ये रिस्क नहीं लेना चाहता। तो मैंने एक अभी फिल्म बनाई दो साल पहले, उसका टाइटल था मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर, जो ज़्यादा लोगों को नहीं मालूम, जो एनजीओ मनी पे बनाई है, to raise money for the NGO, for schools in rural area, tribal areas and all that. Rome Film Festival में it did very well, it's on Netflix. It it has raised up to like 40-50 crores for uh, good work. So that was, you're taking, people are saying you're taking a risk with your career. चार बच्चों की फिल्म बना रहे हो झुग्गी झोपड़ी में, आठ दस साल के बच्चों की। I said नहीं, वो कहानी ज़रूरी है बोलने तो क्या है।
इनफैक्ट uh, बहुत सारे क्रिटिसिज्म्स आते हैं लाइफ में, पर एक क्रिटिसिज्म जो आपने रिसीव की, जो आपने आपके जहन में है, you got affected by it या you brushed it aside, but जहन में वो कौन सा है?
आई थिंक uh, मैं अपने आप को इतना सीरियसली लेता नहीं हूँ कि यार मैं ठीक है, तुम आपने क्रिटिसाइज किया मेरे को, आप करो, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है ना, मैं उसको क्यों सच मानूं।
हाँ?
मैं उस दौर से निकल पड़ा हूँ आफ्टर delhi 6। तो if you have something very nice to say about me, it is your soul which is expressing goodness. And I feel very good that you're a good person, you're a good human being. If you're criticizing me for something, that's again your point of view. That doesn't mean you're a bad person. वो आपको जचा नहीं, आपको समझ नहीं आई वो बात। Uh, फॉर सिंपल मायने में बताऊं तो कुछ लोग वेजिटेरियन होते हैं, कुछ नॉन वेजिटेरियन होते हैं। वो वेजिटेरियन बोलते हैं ये क्या खा रहे हैं, you know, और जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं उनको एक एक रेसिपी इतनी अच्छी लगती है, वो तो उस पर रेसिपी बुक्स बनती हैं। It's just a point of view, it's what's the glasses you are wearing and what's your vision.
You work with so many people, वो कौन सा एक एक्टर रहा है जो आपके अच्छे वक्त एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली बुरे वक्त में आपके साथ हमेशा खड़े रहे?
All of them.
Aamir, Farhan.
Mister Bachchan से शुरू हुई थी कहानी, Manoj, Raveena, Aamir 100% soulmate, Farhan, all of them, whom I worked, Divya Dutta, Sonam, and, uh, yeah, uh, it's like absolutely, and not just actors. हम ऐसे शोज में एक्टर्स की बात ज़्यादा शायद इसलिए करते हैं कि ऑडियंस को वही दिखते हैं। कैमरे के पीछे जो लोग मेरे साथ खड़े रहे उनका A R Rahman, shankar ehsaan loy, Bharti was my producer, editor, uh, Ronnie Screwvala, you know, uh, Excel Entertainment, Ritesh and Farhan, um, ये सब रॉक सॉलिड है। मतलब सुबह 3 बजे उठा के भी बोलो कि यार मैं यहाँ फंस गया हूँ, तो वो आ जाएंगे, घर आके आपको निकाल देंगे उस आग में,
तो delhi 6 वाले फेज में, और जब very very bravely you took all those financial disturbances on your shoulder, ये लोग सब थे आपके बगल में,
सबके सब।
पर इनसे मदद मांगी आपने?
हम्म?
Did you ask them for help?
नहीं, ये when you know somebody is there in spirit, करना तो आपको खुद ही पड़ेगा। Your parents inspire you, but वो एग्जाम में आके आपके लिए नहीं बैठेंगे, वो आपको इंस्पायर करेंगे। If you are inspired by your father, your mother, your teacher, but ज़िंदगी की लड़ाई तो आपको खुद लड़नी है ना। फिर आप बोल रहे हो कि मेरी लड़ाई आप लड़ लो, तो वो तो फिर, uh, it's a sign of weakness है।
Sir, सुनने में आया कि suriya के साथ काम कर रहे हैं आप, इज दैट ट्रू?
सूर्य नमस्कार तो मैं रोज करता हूँ।
<laughs> काम कर रहे हैं कि नहीं? You are you working with suriya and Karna?
हाँ, uh, I want to make Karna one day. I've been, uh, First discussion was with, uh, ऐसी बातों बातों atul kulkarni एंड आमिर के साथ सेट्स पे होती थी रंग दे के टाइम, ये हो गए 20 साल। फरहान के साथ बातें होती थी भाग मिल्खा के time, not that will you play और this thing that he is my favourite, क्या तुम्हें क्या लगता है what's your favourite?
Bouncing board.
I said my favourite character तो यही है। कई बार आगे से वो बोलते थे कैरेक्टर ये है तो ये है। तो अभी, अ, कोविड के टाइम जब लॉकडाउन हो गया तो थोड़ी हिम्मत हुई कि और टाइम भी मिला to finish the script. Now it's on, uh, casting stage.
तो suriya है कि नहीं उसमें sir?
Karna is Suryaputra, that you know in mythology.
Yes, you know I love you, right?
I love you more.
<laughs>
<laughs> Love you 2 and 3.
Yeah, but Shahid भी I was hearing कि you might be casting him.
Um, it's, I don't know which film I'm making next. So it will all become gossipy.
समझा मैं
So there are 3 scripts. तीनों में भाग स्क्रिप्ट भाग चल रहा है अभी. And let's see who wins, touches the line. तो रेस चालू है. हाँ, uh, something, uh, I like to share with you and through you and with you with this immense popular popularity you have and following you have. और आप अपने ऑडियंस को हाथ जोड़ें,
जी, उन्हीं की वजह से सर।
सलाम भी <laughs> सलाम।
सर ऐसे भी करता हूँ सर मैं, ऐसे ये भी करता हूँ, सब करता हूँ ऑडियंस को।
<laughs> नहीं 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 नहीं, आपका कमाल है। I have been watching you for so long and being with you and we been talking from the days when we used to be old.
yes,
अभी तो हम यंग होते जा रहे हैं।
यंग हो सर, जवानी की जय हो।
हाँ, हाँ, हाँ। So Bhaag Milkha Bhaag is releasing in 30 cities on 6th August, आने वाले 2 हफ्ते में, and we have adapted the film for the deaf and dumb.
वाह, oh thank you,
So there is the whole ISL, Indian Sign Language, जो बॉक्सेस होते हैं, एक होगा उसमें वो साइन लैंग्वेज चलेगी। तो जिन, जो लोग because of this impairment could not enjoy the film earlier, could only see moving, now they'll understand what's going on.
beautiful gesture sir.
Not a gesture, it's a, I, it's a, uh, it's a, इतना प्यार दिया तो यार इतना सा भी तुम वापस नहीं दोगे तो क्या होगा फिर?
It's also about giving, right?
Only about giving.
Sid के का अंगार, सोनम और Harsh better actor,
Anil Kapoor,
better friend Amitabh या abhishek bachchan?
Jaya ji for sure.
<laughs> One actor जिसके आप डाई कर रहे हैं वर्क करने के लिए।
यार टाइम मशीन में बैठ के पीछे जाना पड़ेगा एंड दिलीप साहब के साथ काम करना पड़ेगा।
ओजी कहते हैं ना, right? If it wasn't Farhan, और कौन प्ले कर सकता था उनका किरदार इन Bhaag Milkha Bhaag?
खुद मिल्खा सिंह।
सोनम इन delhi 6 या Bhaag Milkha Bhaag?
100% मसाकली।
I have thoroughly दिल से enjoyed this chat with you. Uh, मैं बहुत सारे लाइफ लेसन्स लेके जा रहा हूं and I always wanted to have this little depth वाला conversation for years with you. So I got the chance, so thank you. Thank you. And keep being a good student, हाँ?
Thank you very much, thank you very much. और ये ट्रैक सूट सिर्फ, अ, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के, और क्या आप कुछ जिम विम वर्जिश होता है?
सर करता हूँ जिम, फिर निकल जाता हूँ, फिर करता हूँ जिम, फिर निकल जाता हूँ। बट अब आपके रूम से बाहर निकलूंगा, Bhaag Milkha Bhaag चल रहा होगा दिमाग में, तो जिम पक्का।
और अगला इंटरव्यू फिर हाफ बनियान पहन के ऐसे कर,
सर हाफ बनियान क्यों सर, बिना टी शर्ट के सर।
बेस्ट है।
हाँ पक्का सर। हाँ, पर आप भी बिना टी शर्ट के दोनों।
हाँ, आजकल, अ, पॉपुलर तभी होते हैं हीरोज जब बेयर चेस्टेड फोटोग्राफ आती है बॉम्बे टाइम्स में।
हाँ सर, और कभी कभार गलती से एक्टिंग भी कर लेते हैं सर, गलती से।
नहीं, इतना मत बोलो यार, सब बड़ा मन लगा के काम करते हैं।
<laughs> स्वीट सर, मस्ती कर रहा हूँ। Rakeysh Omprakash Mehra, thank you.